हेलो दोस्तों, आज मैं dubdi astami ki kahani सुनाने जा रही हूँ। भाद्रपद शुक्ल पक्ष सप्तमी को ये व्रत किया जाता है और मुख्यतः राजस्थान में किया जाता है। ये कोई कोई अष्टमी को भी करते हैं। तो चलिए सुनते हैं dubdi astami ki kahani. एक साहूकार था, उसके सात बेटे थे। जब वो अपने बेटे का शादी करता तो उसी समय वो बेटा मर जाता था। इस प्रकार उसके छह बेटे मर चुके थे, सबसे छोटा बेटा बाकी था। एक दिन की बात है, छोटे बेटे की विवाह की बात चली, शादी भी तय हो गई और रिश्तेदारों को न्योते भी भेज दिए गए। जब उस लड़के की बुआ आ रही थी तो रास्ते में एक बुढ़िया मिली। <clears throat> वो चक्की से आटा पीस रही थी। जब वो लड़के की बुआ वो बुढ़िया के पास बैठकर उसके पाँव लगी तो बुढ़िया बोली, तो कहाँ जा रही है? तो बुआ बोली, मैं अपने भतीजे के शादी में जा रही हूँ और सारी बात बता दी। तो बुढ़िया बोली, वो तो घर से निकलने पर दरवाजे से दबकर मर जाएगा और वहाँ से बचा तो ससुराल में दरवाज़ा पास मर जाएगा और वहाँ न मरा तो सातवें भार पर सर्प काटेगा और मर जाएगा। और बात सुनकर लड़के की बुआ कहने लगी, अरे बुढ़िया माता, इसका बचने का कोई उपाय है तो ज़रूर बताएं। और तब बुढ़िया बोली, तो ठीक है, परंतु थोड़ा कठिन है। वो बूढ़ी बुआ बोली कि कठिन है तो भी मैं कर लूँगी। तो बुढ़िया माता बोली, उस लड़के को पीछे के दीवार फोड़ कर निकालना, पेड़ के नीचे बारात रुकने न देना, ससुराल में पीछे के दरवाज़ा से लेना और भावरे पर एक कटोरा दूध का भर कर रख लेना और एक दांत का फांसा बनाकर रख देना। जब वहाँ सांप आएगा तो दूध पिलाकर बांध देना और फिर सांपनी आएगी और वो अपना सांप मांगेगी तो तुम अपने छह भतीजों को मांग लेना और वो जीवित करा देगी। साथ में इस बात को किसी को सुनाना मत, नहीं तो सुनाने वाले और सुनने वाले दोनों की मृत्यु हो जाएगी, फिर लड़का वो नहीं बच सकता है। यह कहकर बुढ़िया जाने लगी और बोली, मेरा नाम दुबड़ी है, यानी दुबड़ी माता ये सब बताकर बुआ को गए हैं। ये सुनकर बुआ घर आई। जब बारात जाने लगी तब वह रास्ता रोककर खड़ी हो गई और कहने लगी, पीछे से दरवाज़ा बनाकर लो ले जाओ। आ, तो सब बोले कि बुआ ऐसे ऐसे बात बोल रही है, उल्टी उल्टी बात कर रही है, पर वो नहीं मानी। जब पीछे के दरवाजे से लड़का निकला तो घर का पुराना दरवाज़ा गिर गया। तब सब कहने लगे, बुआ जो करी बहुत अच्छा की। जब बारात चलने लगी थी तो बुआ भी जाने को बोली तो सब मना कर दिए। तो बोले कि औरत बारात में नहीं जाते हैं, पर वो जिद्दी करने लगी और बारात के साथ चल दी। रास्ते में जब बारात पेड़ के नीचे रुकने लगी तो उसने मना किया और दूल्हा को वहाँ न बैठाकर धूप में बिठा दिया। सब कोई बोले कि बुआ दूल्हा को तू धूप में बिठा दी, पर वह नहीं मानी। दूल्हा के बैठते ही पेड़ गिर गया। इस बात को देखकर सब बुआ की तारीफ़ करने लगे और कहने लगे, बुआ की वजह से आज ये लड़का बच गया। जब बारात वहाँ से चलकर ससुराल में पहुँची तो वो भी वहाँ पर पीछे के दरवाजे से निकाली और उसकी बात अब सब मानने लग गए थे। पीछे के दरवाजे से निकलते ही दरवाज़ा गिर गया। सब बोले कि बुआ, तुझे किस प्रकार पता चल रहा है कि ये सब होने वाला है? पर वो चुप्पी मार ली थी। जब भौरे पड़ने लगी जब तात उसने एक जब भौरे पड़ी पड़ लगी तो उसने एक कटोरा कच्चा दूध मंगाई और तांत का फांसा बनाकर रख ली। जब सातवीं भांवर पड़ने लगी तब सर्प आया। बुआ ने सर्प के सामने दूध रख दिया। दूध पीते ही सब उस तांत में तांत से बंध गया। जब तांत तब बाद में सांपिन आई और उसने अपना सांप मांगा। तब लड़के की बुआ बोली कि मेरे छह भतीजा पहले दे, फिर तेरे सांप को मैं दूँगी। तो वो सांपिन अपना वो उसके छह भतीजों को जीवित कर दी और सांप को साथ लेकर चली गई। इस प्रकार सातों भतीजे उसके छह भतीजे जो मरे हुए थे वो जीवित हो गए और सातों भतीजे मिल गए। बारात घर वापस आई, तब लड़के की बुआ बोली कि ये सब दुबड़ी माता के प्रभाव से हुआ है और सब कोई दुबड़ी माता के पूजा करो। तब से सब दुबड़ी माता की पूजा करते हैं और जो <clears throat> हाँ दुबड़ी मैया, हे दुबड़ी माता, जैसे वो छह भतीजों को जीवित कराई हाँ सब सबकी रक्षा करना, कह सुन ओंकार भरत सबकी करना। इसके बाद एक बिंदाई जी की कहानी भी सुनते हैं, वो भी मैं यहाँ पर दे दे रही हूँ। एक मेंढक था और एक मेंढकी थी। तो मेंढकी गणेश जी की पूजा करती थी और रोज़ नाम लेती थी। तो मेंढक बोला कि तू रोज़ विनायक जी की, गणेश जी की नाम लेती हो तो पराये पुरुष है और उसको गुस्सा आ गया। <clears throat> तो वो गाली गलौज करने लगी। और तब गणेश जी सोचे, ये गण मेंढक को सबक नहीं सिखाऊँगा तो मुझे कोई नहीं मानेगा। तो इतना में राजा की बांदी आई और वो दोनों को, मेंढक और मेंढकी को बाँध कर ले गए और चूल्हे पर चढ़ा दिए। दोनों खद खद सीझने लगे। तब मेंढक बोला, मेंढकी मुझसे तो गलती हो गई, अब तेरे विनायक जी, तेरा गणेश जी ही हमको बचा सकते हैं, बहुत कष्ट आ रहा है। तब मेंढकी बोली, अब कैसे हुआ, मेरे गणेश जी को अभी सुमर रहे हो। तो वो सात दफ़ा सटक विनायक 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 बोली और गणेश जी को दया आ गई। और ए दया आने पर एक सांड वो भेजे और एक सांड वो पाता पर सींग मार दिया और पाता फूट गया। फूटते ही दोनों सरोवर में चले गए और दोनों की रक्षा हो गई। हे विनायक जी महाराज, हे गणेश जी महाराज, जैसे मेंढक और मेंढकी का कष्ट काटे, सबकी काटना, रक्षा करना, हमारी भी रक्षा करना। तो ये थी दुबड़ी माता की और गणेश जी की कहानी। बोलो दुबड़ी माता की जय, गणेश जी की जय।